Hello hello sir, welcome back to my youtube channel. Partnership में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग Concept होता है जिसको हम लोग बोलते हैं पास्ट एडजस्टमेंट्स, है ना। बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं सर, लेकिन टाइम नहीं देना चाहते सीखने के लिए। तो मेरा रिक्वेस्ट है आप लोगों से ये वीडियो को देखें, और मैं यूजुअली अपने क्लासरूम के जो, अ, वीडियोस होते हैं उसको मैं पोस्ट नहीं करना चाहता, but this explanation is quite slow and this was very good. अच्छा पेस्ड लेक्चर भी है और सेम टाइम पर काफी अडेप्टिव था। मैंने देखा बच्चों को रिस्पॉन्स अच्छा था, सबको एक बार में समझ में आया। तो ये एक्सप्लेनेशन नो डाउट मेरे को बड़ा अच्छा लगा जो मैंने ही प्रोवाइड किया था अपने क्लास में। और, uh, instead of explaining it again या फिर अभी जस्ट एक अनदर मोड में, I think you will enjoy the classroom vibe and also the entire concept. ठीक है, तो ये वीडियो कंटिन्यू होगा वो पर्टिकुलर पार्ट से जहां पर क्लासरूम में पढ़ाया गया था, एंड आई होप तुम लोग एंजॉय करो। And before we start off with the video itself, sir there is a very important announcement by Unacademy and they are providing 20% discount. Yes sir, Unacademy पे आपको मिलेगा 20% का डिस्काउंट सारे कोर्सेज पर। सर पूरा अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर 20% का डिस्काउंट चल रहा है, स्पेशली क्लैट पर। कंसंट्रेशन है हमारा क्लैट पर। तो अगर आप लॉ के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और आप कोई भी ट्यूटर खोज रहे हैं या फिर आपको अच्छा ट्यूटर्स नहीं मिल रहा, जो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, तो sir this is a very professional platform where you will find very good study material delivered to your house and you will also get, you will also get good discounts and very professional environment. Community भी है, चैट रूम्स भी है जहां पर जाके आप डाउट्स क्लियर कर सकते हो। बहुत ही होता है ना, देखो कोई कोई चीजों में ना सेंट्रलाइज्ड अप्रोच चाहिए होता है, आप समझो इस चीज को। फॉर एग्जाम्पल हमारे स्कूल में भी देखते हो कितना अच्छे से सब कुछ कोऑर्डिनेटेड था, लेकिन स्कूल में हाँ उतने टाइम नहीं मिलते थे, छुट्टियां ज्यादा होती थी, इसीलिए क्या होता था सर, इसीलिए क्या होता था, हमारा मन नहीं लगता था, है ना, या फिर पढ़ाई से मन उठ जाता था, दोस्त यारी चलता था। लेकिन अब आप प्रोफेशनल करियर की तरफ आगे बढ़ रहे हो, so whenever you are targeting a professional career you need professional guidance, you need people who are experienced, you need good professors, जो सिर्फ ये नहीं है कि ये है बोल के पढ़ा दे रहे हैं, जो लिखा है उसको रीड कर दे रहे हैं। सर आपको चाहिए इन एंड आउट क्लैरिटी, है ना। अपने लोग ट्राई करते हैं डिलीवर करने का अपने लेक्चर्स में एकदम क्लैरिटी, जितना हमें समझ में आता है उससे भी ज्यादा ही समझाने का कोशिश करते हैं, पता नहीं कैसे, और उससे भी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं भाई ये प्रोफेसर जो क्लैट का एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करे, क्योंकि ये सर एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं, एप्टीट्यूड बेस्ड होते हैं, इसमें बहुत मेहनत करना पड़ता है because the papers are quite unpredictable. But फिर भी इजी अप्रोच लगेगा, गो चेक देम आउट। कुछ दिनों पहले मॉक टेस्ट भी हो रहा था, तो नो डाउट अगर आप Subscription लेते हो time to time mock test भी चलता रहेगा, सब कुछ चलता रहेगा, डेमो वीडियोस भी अवेलेबल है इनका प्लेटफॉर्म पर, है ना। तो जाइए एक बार चेकआउट करिए वीडियोस को, एक बार चेकआउट करिए डेमोज को, सर्च करिए यूट्यूब पे वीडियोस, एंड जब आप लोग को तसल्ली हो जाए कि नहीं सर गाइडेंस अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, please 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 go and use the code Sagar Y T ten, S A G R Sagar मेरा नाम, Y T is for YouTube, and ten, ten वो परसेंटेज ऑफ डिस्काउंट है, 10% मिलता है यूजुअली, बट अभी मिल रहा है 20% डिस्काउंट। लेकिन सर ये 20% डिस्काउंट बहुत लिमिटेड आवर्स के लिए अवेलेबल है अब, है ना, आज के लिए ही अवेलेबल है, last thirty June 2022। All the best, जाओ देखो, चेक करो, समझो, सब्सक्राइब करो, है ना, वीडियो को भी, मेरा चैनल को भी, ठीक है। चलो भाई स्टार्ट करते हैं सर वीडियो के साथ। आई होप आप लोग को Past Adjustment का Concept भी क्लियर हो जाए जो आप लोग को समझाने वाले हैं। All the very best. Heading लिखिए अपना कॉपी में, ठीक है। अब मेरा रोल, हेडिंग लिखिए अपना कॉपी में, Past Adjustment।
जो नया आज आया भाई फर्स्ट टाइम, या जो लोग लास्ट क्लास भी मिस किया है भाई, आप लोग को पीएल एप्रो का बेसिक Concept मालूम है? Interest on capital, interest on drawing, salary, इसमें कोई दिक्कत है अभी तक नहीं? आप वीडियो देखे हो, पहला वीडियो देखे हो, पीएल एप्रो पढ़ाए थे उसमें, वो क्लियर है? चलो भाई आपको भी क्लियर है पहला वीडियो? सात बजे पता चलेगा। चलो ठीक है, बट यस थैंक यू। बंदा बिजनेस बढ़ा रहा, कमीशन मांगेगा लास्ट में, लपेटेगा हमको, हमको पता है लास्ट में आएगा बोलेगा सुनिए या तो ये फोन दे दीजिए <laughs> या तो कैश में कंपनसेशन चाहिए। चलो कोई बात नहीं। हेडिंग लिखो भाई, अब थोड़ा सा अच्छा टॉपिक है, इस पे बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन चाहिए। This is the toughest topic in PL appro. अगर ये हो गया, ये चैप्टर हम लोग दी एंड के तरफ है अब, ठीक है। चलिए सर कंटिन्यू करते हैं, एक नया टॉपिक। हाँ जी, not for profit organisation, short में नॉन प्रॉफिट भी बोलते हैं, नॉन गवर्नमेंट भी बोलते हैं, नॉन ट्रेडिंग भी बोलते हैं, चारों होता है Past Adjustment. हाँ बस चलो ठीक है, Past Adjustment. क्या लग रहा है सर ये टॉपिक क्या होगा बताओ भाई? ओपन, ओपन सेशन, कुछ करना भूल गए। बैलेंस शीट आएगा, पीएल एप्रो के पहले का कुछ एडजस्टमेंट हो सकता है, रेक्टिफिकेशन जैसा वाइब्स आ रहा है, राइट। Past Adjustment का मतलब क्या होता है आराम से समझो, है ना भाई, गलती इंसान से होता है, इसीलिए तुम लोग गलती करते रहो, प्रूफ कर रहे हो नहीं हम लोग इंसान हैं। Past Adjustment का एंटायर लॉजिक क्या है सर? आपसे हो गया मिस्टेक, लास्ट ईयर हुआ था मिस्टेक कॉमर्स लेके, नहीं वो नहीं, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर वाला चैप्टर में याद है किसी कोई एक ऐसा आदमी जिसको रेक्टिफिकेशन क्लियर था, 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 था थोड़ा बहुत क्लियर हो गया था एंड में, तो सब में हाँ मतलब आया था इसका 200 आया था 100 में, <laughs> कॉन्फिडेंस तो अलग ही है, जब भी पूछो आधा पेपर छोड़ गया था ना। <laughs> चलो ठीक है, चलो भाई सुनो सुनो, Past Adjustment का एंटायर Concept ये बोलता है सर कि हम लोग का चैप्टर था रेक्टिफिकेशन। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर में क्या होता था सर, हम लोग से हो गया कोई मिस्टेक, याद है एक बार छोटा सा रिकैप देते हैं, error of omission, error of commission, error of principle, multiple varieties था, है ना, उसमें से कोई भी एक एरर हो जाता था, हम लोग को बस पता था अब भी एक जर्नल एंट्री पास करना है जिससे पुराने पापों का पश्चाताप हो जाए। That is exactly what will be doing here, right. तो यहां पर सर हम लोग सिलेबस में क्या डिस्कस करेंगे, आराम से समझो। पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाते टाइम हम लोग से हो गया एक मिस्टेक, कोई गेस कर सकता है क्या मिस्टेक हो सकता है?
क्या? कमीशन अमाउंट, कमीशन, अच्छा कमीशन, ठीक है, और कुछ? जैसे क्या, मेरे को एक एग्जांपल दो, मेरे को एक एग्जांपल। किसी को सैलरी देना भूल गए, किसी को कमीशन देना भूल गए, पॉसिबल है? सीएसआर को उल्टा कर दिए, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। कैलकुलेशन एरर हो सकता है, एकदम सही है। तो सर हम लोग एकदम प्यार से एक तो नॉर्मल पीएल एप्रो बनाने जा रहे थे, इसमें क्या हो गया सर, सारा का सारा एडजस्टमेंट कर दिए, इधर प्रॉफिट आया, इधर मैं पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट किए, सब कुछ ओके। अचानक से याद आया यार मिस्टर ए को सैलरी देना था, ये सैलरी टेन थाउजेंड हम लोग देना ही भूल गए, राइट? तो आप दे दीजिए सैलरी, दिक्कत क्या है? दिक्कत बहुत बड़ा है। यस, प्रॉब्लम इज सर ये जो प्रॉफिट था लेट्स से एक लाख रुपया का, हम ये पूरा का पूरा वन लाख रुपीज इन लोग में बांट चुके विदाउट इवन कंसिडरिंग किसी एक आदमी का सैलरी। तो अब अगर हम इसको बस खाली टेन थाउजेंड दे देंगे, इससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि भाई यहां पर जो पार्टनर्स है सपोज ए एंड बी, ये दोनों लोग एंजॉय क्या कर रहा है, एक लाख रुपया का डिस्ट्रीब्यूशन, इसके over and above ten thousand rupees क्यों दे हम लोग, जब प्रॉफिट ही टोटल हुआ था एक लाख। टेक्निकली क्या होना चाहिए था, वन लाख रुपीज, आराम से समझो इसको, वन लाख रुपीज का प्रॉफिट हुआ, वन लाख रुपीज में से टेन थाउजेंड किसको चाहिए, मिस्टर ए को दे दिए, बचेगा कितना, नाइन्टी थाउजेंड। अरे नाइन्टी थाउजेंड को सपोज इक्वली देना है, ए और बी को इक्वली दे दो। यहां पर हम लोग क्या किए सर, सैलरी देना ही भूल गए, तो दोनों को कितना मिल गया, फिफ्टी फिफ्टी। तो सर खाली ए को और टेन थाउजेंड देने से प्रॉब्लम हो जाएगा। तो we need to take care of the profit का distribution as well, right? Now I will give you a question and I really expect the correct answer. It's a very stupid question, very easy question, ठीक है? आप बनेंगे अभी खुद टीचर, आपको, आपको दोनों सीन सॉल्व करना है। एक याद है हम लोग रेक्टिफिकेशन में करते थे, पहले करेक्ट एंट्री फिर रॉन्ग एंट्री, फिर रिवर्स करते थे, ऐड करते थे। हम रिवर्स तक नहीं जाएंगे, हम बस ये बोल रहे हैं आपको, आप जो अभी हम क्वेश्चन आपको प्रेजेंट करेगा वो क्वेश्चन आप कॉपी करेंगे डिट्टो, आप उसका करेक्ट प्रेजेंटेशन देंगे if there was no mistake, and आप उसका रॉन्ग प्रेजेंटेशन देंगे जो हम लोग के साथ एक्चुअली हो गया, ठीक है, गलती हो गया है, that is the actual case. And sir hypothetically अगर करेक्ट एंट्री होता तो क्या होता, ये दोनों आप लोग अभी सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नोट करिए, क्वेश्चन फटाफट नोट कर लो भाई। A and B, A and B are equal partners, are equal partners. A was to be given, A was to be given a salary of rupees 20,000.
The profit during the year was rupees 1 lakh. Prepare profit and loss appropriation account if case 1, all was correctly allotted. हाँ, नेट प्रॉफिट लिखने का जरूरत नहीं है, अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला, बस प्रॉफिट वर्ड यूज किया है, assume it to be the net profit. And case 2, if we forgot to pay salary to A. Start करिए, कंप्लीट हुआ सबका, डन। चलिए सर हम बनाना शुरू करते हैं फटाफट। खाली पीएल अप्रो बनाना था, पार्टनर्स कैपिटल ये सब कुछ नहीं बनाना है, ठीक है। रुक, चेक करना करेक्ट है कि नहीं। हम पहले बना रहे सर करेक्ट वाला पीएल, और उसके बाद हम बनाएँगे रॉन्ग वाला पीएल, पीएल अप्रो मतलब। चलिए करेक्ट क्या था sir, by profit and loss account, amount कितना है 1 लाख। यहां पर सैलरी हम लोग दे दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं सर, ए को। ए इज कैपिटल में जा रहा है कितना, 20,000, ये बहुत बढ़िया। और सर उसके बाद पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट कितना हो रहा है, टोटल 80,000 डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, 40,000 एंड 40,000 इक्वल था, टोटल 1 लाख आ गया लेजर का, टोटल 1 लाख आ गया। This is the correct PL appropriation, ठीक है, मतलब ऐसा होना चाहिए था, this is how it should have been. Now what did we do wrong, we missed out salary, totally we missed out salary. तो सर यहां पर हम लोग लिखे क्या, हम लोग यहां पर लिख लिए बाय पीएल, कितना लिखे, और सर सैलरी देना ही भूल गए, सीधा स्किप कर गए पार्टनर्स कैपिटल में ए एंड बी में 50,000 50,000 करके इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करके 1 लाख दे दिए। ये राइट और रॉन्ग बनाने में कोई डाउट? सबका बन गया? स्पीड बढ़ाइए थोड़ा, ठीक है सर। अब यहां से जो हम लॉजिक बताना शुरू करेगा प्लीज ध्यान देना, और अगर चाहिए कि हम रिपीट कर दे बोल देना।
क्या? हाँ। मैंने क्या बोला था, एक अगर ओपनिंग और क्लोजिंग है, क्लोजिंग की तरफ कोई आइटम नहीं है, तभी आप दो लाइन टान सकते हैं, वरना आपको टोटल लिखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा खैर ये सब छोड़ो, ये करेक्ट है ये रॉन्ग है, सबका बन गया। करेक्ट वाला केस को आप लोग अपना कॉपी पे फोकस करिए, अपना सब कॉपी देखेगा भाई करेक्ट के तरफ, सही है, सब कोई कॉपी देखेगा सर करेक्ट के तरफ। आप मेरे को बताइए जो करेक्ट पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट है उसमें टोटल मिस्टर ए को कितना पैसा मिला है? 60,000। खाली मिस्टर ए को ऑब्जर्व करेंगे हम लोग, ये भूल जाइए, इसका तो कोई काम ही नहीं है। हम पूछ रहे हैं जो करेक्ट है लेजर, ये करेक्ट वाला जो लेजर है, इसमें टोटल मिस्टर ए का कैपिटल में कितना पैसा गया है? 20,000 सैलरी का नाम पे गया है एंड सर प्रॉफिट का नाम पे 40 गया है, दोनों मिला के कितना हो गया? 60,000। किसी को कोई डाउट इसमें? और मिस्टर बी का अकाउंट में कितना गया है? सिर्फ 40,000 गया। सर नीचे करेक्ट वाले के साइड में कहीं पर लिख लीजिए या उसके नीचे लिख लीजिए, टोटल गिवन टू ब्रैकेट में क्रेडिटेड टू ए कितना है? 60,000 एंड टोटल गिवन टू या फिर क्रेडिटेड टू बी है। हम प्रॉफिट का बात नहीं कर रहे, हम पूछ रहे हैं ये पूरा सब ऑनलाइन सबको क्लियर है, हम क्या बोलना चाह रहे हैं? हम बोल रहे हैं 1 लाख रुपया था, ये 1 लाख में ए को टोटल कितना मिला, बी को टोटल कितना मिला? सैलरी का नाम पे 20 मिला ए को, प्रॉफिट का नाम पे 40, टोटल मिला 60। जैसे एक्सपेंस रेशियो करते थे बैठे, ए को टोटल कितना मिलना चाहिए, बी को टोटल कितना मिलना चाहिए, हम लोग एक्सपेंस रेशियो नहीं निकालना चाह रहे, हम बस बता दिए। अब इसका सिक्स इस टू फोर मत करने बैठ जाना, कोई काम नहीं है उसका। ये क्लैरिटी है। अब सर रॉन्ग वाला केस में आइए, रॉन्ग वाला केस में आइए। रॉन्ग में बताइए ए को कितना मिला, बी को कितना मिला? 50-50। उसके नीचे नोट कर लीजिए टोटल जिसको जितना मिला भैया जल्दी से, दोनों को मिल गया भैया 50। ठीक है, मानते हैं भाई एक आदमी को सैलरी देना भूल गए, बहुत बड़ा पाप हो गया, लेकिन अगर अभी आप इस केस को समझो, पहला जो करेक्ट एंट्री है सर, ये वाला, ये जो करेक्ट वाला लेजर है, ये कौन सा लेजर है? विच शुड हैव हैपेंड, मतलब ये होना चाहिए था और ये एक्चुअल है जो हम लोग से मिस्टेक हो गया, सही है। लेकिन सर ये पूरा खिचड़ी में आप अमाउंट की तरफ ध्यान दीजिए, कितना का मिस्टेक हुआ है, सिर्फ 10,000 का मिस्टेक हुआ है। मिस्टर ए को टोटल कितना मिलना चाहिए था? 60, उसको मिला कितना है? 50। एंड मिस्टर बी को 40 मिलना चाहिए था, लेकिन मिल गया उसको 50। किसको ज्यादा मिला है, ए को ज्यादा मिला है कि बी को?
बी को ज्यादा मिला है ना, बी को ज्यादा मिला और वही अमाउंट ए को कम मिला, क्योंकि दो ही तो पार्टनर है ना भाई, खत्म बात। तो अगर हम लोग को यहाँ पर अगर सॉल्व करना है अभी के अभी, ये इशू को खत्म करना है without even creating so much hassle, तो सीधा बात है भैया, मिस्टर बी को हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं, क्योंकि आप सिर्फ फोर्टी थाउजेंड डिजर्व करते हैं और आपको मिल गया फिफ्टी थाउजेंड, तो आप खुद पर्सनली मिस्टर ए को इतना पैसा दे दो। कितना पैसा देना पड़ेगा? टेन थाउजेंड, राइट। अब पार्टनर का कैपिटल फर्म के लिए एसेट है कि लायबिलिटी है? लायबिलिटी है। अगर किसी पर्टिकुलर आदमी का लायबिलिटी को इंक्रीज करना है, सॉरी कैपिटल को इंक्रीज करना है तो क्रेडिट करेंगे, और कम करना है तो डेबिट करेंगे। बी का यहाँ पर हम लोग कैपिटल को इंक्रीज करना चाहते हैं टेन थाउजेंड से कि डिक्रीज? डिक्रीज करना है तो भैया डेबिट करेंगे, और भैया इंक्रीज किसका करना है? ए का, तो उसको कर देंगे क्रेडिट। तो your final journal entry to solve this situation should be B's capital account debit to A's capital account. कितना अमाउंट? टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड। क्यों सर ऐसा किए? बी का कैपिटल को हम लोग क्या कर रहे हैं? रिड्यूस। ए का कैपिटल को हम लोग क्या कर रहे हैं? इंक्रीज। मतलब हाँ राइट, बट नरेशन में लिखा हुआ रहेगा ना, being past adjustment made, and that इसका working note is going to carry everything, right? Now this question is going to come for at least three marks, सही है? तो मतलब अगर ये कोई क्वेश्चन का एक एडजस्टमेंट भी है तो सिर्फ ये एडजस्टमेंट तीन मार्क कैरी करता है। एट मार्क का क्वेश्चन होगा, ISC बोर्ड में तो बारह बारह मार्क का क्वेश्चन आ सकता है कभी कभी, बंगाल बोर्ड में टेन मार्क्स का क्वेश्चन आता है। तो ध्यान रखना ये अकेला थ्री मार्क्स कैरी करेगा। और आप लोग को तो ऐसे ही बस Past Adjustment बस ऐसे ही बोल देगा कि यही वाला एंट्री पास करो। तो अब क्वेश्चन ये आता है माइंड में कि क्या हम लोग जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा ये दोनों ऐसे करना पड़ेगा क्या? प्रैक्टिकली वायबल नहीं है कि हम दो दो लेजर बनाएँ, करेक्ट रॉन्ग करें और फिर खुद फिगर आउट करें। There is another way of doing it, but before that I need to make sure you understood the concept. तो please write another question and please leave half a page blank after this question. ये क्वेश्चन जो आप सॉल्व किए हैं आधा पेज ब्लैंक छोड़ दीजिए इसके बाद, आधा पेज ब्लैंक छोड़ दीजिए इसके बाद, और फिर नया क्वेश्चन लिखिए सर, नया क्वेश्चन नोट करिए sir. A and B are equal partners.
They were to be given interest on capitals of rupees 7,500 and 7,500 and rupees 12,500 respectively. पूरा क्वेश्चन बाकी का सेम। और लास्ट सेकंड जो केस टू था, if we forgot to pay interest on capital. Start करो भाई, पूरा क्वेश्चन बाकी का सेम, बस आपको राइट और रॉन्ग फिगर आउट करना है, इस बार ट्राई करना है मेरे को करेक्ट एंट्री देने का। सेम चीज करना है जो हम अभी लास्ट टाइम कराए। क्या? हाँ, दोनों को देना भूल गए। लास्ट लाइन क्या लिखा है? If you forgot to pay interest on capital, interest on capital ही देना भूल गए, ठीक है। और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का डायरेक्ट फिगर दिया हुआ है, इस पे टेन परसेंट वन परसेंट मत करने जाना। स्टार्ट करो, स्टार्ट करें। चलिए सर करेक्ट एंट्री देख लेते हैं। बाय पीएल अकाउंट वन लाख रुपीज तो रहेगा सर, सब कंसंट्रेट करो भाई, जिससे नहीं बना वो ज्यादा कंसंट्रेट करो। अच्छा यहां पर सर हम लोग को क्या देना था? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे देते भाई। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किसको मिल रहा है? ए और बी दोनों को, seven thousand five hundred and twelve thousand five hundred, total आ रहा है ट्वेंटी के। टू पार्टनर्स कैपिटल डिस्ट्रीब्यूट कर दो ए बी में, फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड, टोटल आ गया सर एट थाउजेंड। ये करेक्ट है, सबका करेक्ट। रॉन्ग वाला देख लेते हैं sir. To partners capital A और बी डायरेक्टली डिस्ट्रीब्यूट हो गया फिफ्टी फिफ्टी, पूरा वन लाख अकाउंट क्लोज। सब कोई चेक कर लो, होपफुली सबका करेक्ट है, ठीक है, डन। अब बताइए पहला केस में मिस्टर ए को टोटल कितना मिला है? मतलब ये मिलना चाहिए था, mister A should be getting forty seven thousand five hundred. तो सर यहां पर अमाउंट हम लोग चेंज कर लेते हैं जल्दी से, एक सेकेंड। चलिए सर फोर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और बी को कितना मिलना चाहिए था?
2500। नहीं अभी बस, अभी ये जो हम दो सम करा रहे हैं इसके बाद इतना हम गोची कभी नहीं करेगा लाइफ में, ठीक है। सेकंड वाला क्या हो रहा है सर, 50-50 दोनों। चलिए सर 50,000 50,000। अच्छा, this has happened actually, this is the correct one, this should have happened, right. तो आप देखो ए को ज्यादा पैसा मिल गया है ना, मिस्टर ए को एक्चुअली मिला है 50, मिलना चाहिए था 47,500, कितना ज्यादा मिला है 2500, और ये 2500 आप देखेंगे बी को कम मिला है, सही है। तो B should, sorry A should give this money to B, right. तो ए का कैपिटल को क्या करेंगे सर, डेबिट, और बी का कैपिटल को कर देंगे क्रेडिट, बाय हाउ मच, 2500। सबको क्लैरिटी है, बहुत अच्छे, सबको लिख लिया ये एंट्री, सबका कंप्लीट है? जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो, ऑनलाइन छापो छापो छापो, डन। लेकिन सर इस तरीके से ये लॉजिक जो अभी आप समझे, क्लैरिटी है, लॉजिक पे ध्यान दीजिए, ये मेथड पे ध्यान मत दीजिए, मेथड हम लोग अभी चेंज करने वाले हैं। लॉजिक क्या था sir, after everything that happens in a business, even if there is a mistake, everything can be resolved by debiting a person's capital account and crediting another person's capital account. कभी ऐसा हो सकता है पूरा Past Adjustment करने के बाद रियलाइज किए एडजस्टमेंट का रिक्वायरमेंट ही नहीं है, हो सकता है सब कुछ घूम फिर के मैच कर गया, हो सकता है। अगर ये क्वेश्चन में हम लिख देता इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी 10,000 10,000 मिलना चाहिए, तो सर रेक्टिफिकेशन ये Past Adjustment बनाने का मतलब ही नहीं पड़ता। आप समझ रहे हैं हम क्या बोल रहे हैं? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने के बाद भी अगर आंसर करेक्ट और रॉन्ग सेम हो जा रहा है तो sir there is no need of rectification. Can a question come like that? Yes. समझ में आया? लेकिन सर उतना दूर तक अभी नहीं जाते, अभी आप समझ गए ये। अब सर हम लोग को इतना इजी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं मिलेगा, इसका मतलब we will get multitudes of mistakes. Interest on drawings गलत परसेंटेज, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल गलत परसेंटेज, सैलरी देना ही भूल गए, उल्टा सीधा चीज आना शुरू होगा। उस टाइम सर ये इतना बड़ा बड़ा दो ठो लेजर बनाकर फॉर्मेट क्रिएट करने का टाइम नहीं है। तो what we do is we introduce a new concept of making a Past Adjustment Table. सही है? आप लोग अभी क्या करेंगे सर, दो पार्टनर है, अभी जो हम फॉर्मेट बनाएंगे आप लोग उस फॉर्मेट को पहले कॉपी करिए, उसको सजा के कहीं कोने में रख दीजिए और सम सॉल्व करेंगे नया फॉर्मेट, ठीक है। सो एकदम थर्ड फोर्थ पेज में Past Adjustment का एक नया फॉर्मेट बना लो, ठीक है। अभी सम में अप्लाई मत कर देना, डन। चलिए सर प्लीज पहले फटाफट फॉर्मेट बना लीजिए Past Adjustment का। अभी जो हम फॉर्मेट बना रहे हैं दो पार्टनर के लिए।
ये रहा पूरा फॉर्मेट। अगर तीसरा पार्टनर का कैपिटल अकाउंट भी होता तो सर हम लोग और एक ठो नया, मतलब एक बस सेक्शन बना लेते डेबिट क्रेडिट का फॉर सी। जितना भी पार्टनर है उन लोग का अपना अपना कॉलम और फिर उन लोग का सब कॉलम्स बनता है डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट। जिसका जिसका फॉर्मेट बन जाए, अपना जो रेस्पेक्टिव क्वेश्चन था उसके नीचे भी एक तो फॉर्मेट बना लो, दोनों क्वेश्चन के नीचे टोटल तीन फॉर्मेट बन रहा है, एक अभी ये एक प्राइमरी फॉर्मेट, फिर अपना क्वेश्चन के नीचे एक फॉर्मेट बना लो जिसमें आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बन गया तीनों? हाँ भाई, करंट अकाउंट लिखना पड़ेगा एकदम correct, just to put the ये वाला फॉर्मेट देयर. वो जो हाफ पेज छोड़े ना उसी में ये फॉर्मेट को फिट कर दिया। ये I want you to make this like a separate format, ये मेरा एक प्राइमरी फॉर्मेट हो गया। Now I want you to use this format in the two sums, so for that you need to make two different set. Done. कर लो, कर लो, टाइम ही टाइम है अपने पास।
Just add C nine. जितना पार्टनर बढ़ेगा हेडिंग बढ़ा देना, उसके नीचे डेबिट क्रेडिट आएगा। मैक्सिमम चार पार्टनर एक्सपेक्ट कर सकते हैं नॉर्मल अपना कोर्स ऑफ सिलेबस में कोई भी चीज हो, जैसे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हो, करंट अकाउंट हो, चार, चार पार्टनर दिख जाएगा, कर लेना। चार पार्टनर अगर दिया है ना तो मोस्ट प्रोबेबली ऊपर नीचे कुछ और नहीं देगा, बस वही कैपिटल या करंट पे फोकस रहेगा, इतना ज्यादा मार्क्स का वेटेज बढ़ जाएगा अगर ज्यादा पार्टनर कर दिया। बन गया सबका डन? स्टार्ट करें, स्टार्ट करें सर। ये फॉर्मेट को यूज करना एकदम मजाक बात नहीं है, तो आप लोग पहले सिर्फ देखेंगे और फिर सेकंड रन में आप लोग ट्राई करेंगे, ठीक है। अभी आप लोग सब कोई पेन छोड़ दीजिएगा, जो फॉर्मेट कंप्लीट कर रहा है फॉर्मेट कंप्लीट कर लो भैया, है ना। आप लोग अभी नहीं बनाएँगे, अभी सिर्फ आप ऑब्जर्व करेंगे करना क्या है। ओके सर, स्टार्ट कर रहे हैं हम, सबका फोकस है स्क्रीन पे। चलिए पहला क्वेश्चन ले रहे हैं सर, फर्स्ट वाला क्वेश्चन। यहां पर क्या था सर, वो सैलरी वाला प्रॉब्लम था मिस्टर ए का, सबको क्वेश्चन याद है अच्छे से? पीएसआर क्या था, इक्वल एंड सर ट्वेंटी थाउजेंड। अब या किसको सैलरी देना भूल गए, ए को सैलरी देना भूल गए ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का। ओके सर, मजेदार चीज इस फॉर्मेट में क्या होता है, we only account for the mistake. हम लोग सिर्फ मिस्टेक से डील करेंगे, यानी कि प्रॉफिट ड्यूरिंग द ईयर कितना हुआ मेरे को मतलब ही नहीं है, मेरे को सिर्फ उससे मतलब है मिस्टेक कितना का हुआ, सही है। अब सर आप आराम से ये फॉर्मेट को ऑब्जर्व करिए सर, इसका कोई बैलेंस बीडी सीडी कोई माई बाप नहीं होता, कोई स्टार्टिंग एंडिंग पॉइंट ही नहीं होता, ठीक है। क्या मिस्टेक हुआ, मिस्टर ए को हम लोग कितना देना भूल गए, ट्वेंटी थाउजेंड। क्या मिस्टर बी को भी कुछ देना भूल गए? नहीं, मिस्टेक सिर्फ मिस्टर ए का हुआ है, करेक्ट। आप पर्टिकुलर्स में क्या लिखेंगे, अभी कुछ मत लिखना, कैसे फॉर्मेट को यूज करते पहले समझ लो। आप पर्टिकुलर्स में लिखेंगे सर, ऐसे सीरियल नंबर वन देंगे आप, और फिर यहां पर लिखेंगे A's salary to be credited. A का सैलरी उसको मिला था क्या? नहीं मिला, अब उसको क्रेडिट करेंगे। तो सर ए का कैपिटल अकाउंट में एक बात बताइए, अगर हम किसी को सैलरी दे रहे हैं, किसी पार्टनर को कुछ दे रहे हैं, उसका कैपिटल बढ़ेगा कि घटेगा? बढ़ेगा, it will increase, and if capital increases it is credited. तो सर आप क्या करेंगे, छोटा सा डैश लगा देंगे डेबिट में और क्रेडिट में लिखेंगे ट्वेंटी, ठीक है। अभी फिलअप मत करना, हम मौका देंगे। आप कितना लिखेंगे, ट्वेंटी। डज दिस ट्रांजैक्शन और डज दिस सैलरी वाला thing also belong to B? No, the salary only goes to A. तो सर बी को आप ब्लैंक छोड़ देंगे। ओके सर, अब फर्म में क्या लिखना है, आराम से, नहीं कुछ नहीं, शांति से सुनो। वो वन लाख को तो भूल जाओ, हंड्रेड परसेंट भूल जाओ कि क्वेश्चन में प्रॉफिट दिया हुआ है, सिर्फ मिस्टेक पे ध्यान देंगे, ठीक है। अब डेबिट साइड में कोई भी अमाउंट है, ये फॉर्मेट में डेबिट का कॉलम में कोई भी पार्टनर का कोई भी अमाउंट है नहीं है, जीरो है। क्रेडिट का टोटल बताइए, ट्वेंटी आ रहा है, कैसे निकाले सर? ए का डेबिट कॉलम में कोई अमाउंट नहीं है, बी का डेबिट कॉलम में कोई अमाउंट नहीं है, दोनों मिला के कुछ नहीं हुआ। और लेकिन यहां पर आप क्रेडिट कॉलम नोटिस करिए, सॉरी क्रेडिट कॉलम आप नोटिस करिए ए और बी का, दोनों मिलाकर कितना आ रहा है, ट्वेंटी थाउजेंड। वहां पर जीरो है, डैश है मतलब जीरो है, ट्वेंटी है। जहां पर अमाउंट है उसका ऑपोजिट वाला साइड में आप फर्म में पोस्ट करेंगे, तो यहां पर दोनों साइड मिला के क्रेडिट में कितना आ रहा है, twenty twenty, sorry twenty and zero twenty. आप क्या करेंगे सर, यहां पर डेबिट साइड में लिखेंगे ट्वेंटी थाउजेंड। बताएंगे आराम से, पहले आप पोस्टिंग समझ लो उसके बाद आप देख लो। This is what the firm owes to the partners. तो फर्म का book is getting debited and partner का account is getting credited. This is the logic, समझ रहे हैं आप? फिर से हम एक बार रिपीट कर रहा है, मिस्टर ए को कितना मिलना चाहिए, ट्वेंटी थाउजेंड। अभी हम लोग डायरेक्टली क्या मिस्टर बी को चार्ज कर सकते हैं? नहीं, आगे का तो रीजनिंग हम लोग को पता नहीं है। तो फर्म बोल रहा है कि हम तुमको ये पैसा देंगे, तो फर्म का कैपिटल, फर्म का अपना बुक्स डेबिट होगा और क्रेडिट कौन हो रहा है, मिस्टर ए। इतना तक डन। और कोई मिस्टेक है इस क्वेश्चन में? नहीं है। लास्ट जो सीरियल नंबर होता है, नहीं नहीं अभी रुक जाओ। अब आप क्या करेंगे, B to be debited is the end result. ये आप जो जर्नल एंट्री पास किए थे, this was not a problem, this is the solution. I will use this format to give you the same solution. Okay, आराम से समझिए। एक ही प्रॉब्लम था, उसको हमने यहां ऐसे प्लेस किया। प्रॉब्लम को कैसे प्लेस करेंगे सर? जिसको जितना मिलना चाहिए आप दे देंगे, कंप्लीट, और उसका टोटल जो भी होगा ऑपोजिट साइड में फर्म का साइड में पोस्ट कर देंगे, ठीक है। आराम से, एक बार में नहीं समझ में आएगा, मा-, मान रहा है। अब सेकंड चीज आप क्या करेंगे सर, मतलब after posting all of your problems आप क्या करेंगे, यहां पर लिखेंगे profit to be reverse, right. कोई और मिस्टेक है? नहीं है सर। टोटल अभी तक फर्म का डेबिट कितना हो रहा है, ट्वेंटी थाउजेंड। आप वो सेम अमाउंट को क्रेडिट में लिख देंगे ट्वेंटी थाउजेंड। पीएसआर कितना था, इक्वल। अब लॉजिक समझाते हैं। मिस्टर ए को कितना देना है, ट्वेंटी थाउजेंड। यही ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज हम लोग गलती से पीएसआर में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए थे ये लोग को, तो अब वापस ले लेते हैं। समझ आ रहा है? वापस लेते टाइम पार्टनर का कैपिटल इंक्रीज होगा कि डिक्रीज होगा? डिक्रीज होगा। पीएसआर में डिक्रीज होना चाहिए। पीएसआर क्या था? इक्वल। तो सर दोनों को डेबिट कर लो, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, और जो कॉलम एम्प्टी है उसमें छोटा-छोटा डैश लगा दीजिए, ठीक है। और उसके बाद अपने लोग क्या करेंगे, रुक जाइए अभी खत्म नहीं हुआ एकदम भी नहीं। अब सर यहां पर हम लोग निकालेंगे टोटल।
टोटल कितना आ रहा है ये कॉलम का? टेन थाउजेंड, ये कॉलम का ट्वेंटी, फिर टेन, फिर जीरो, राइट। उसके बाद यहां पर क्या आ रहा है? Twenty twenty. Magic of this format is the firm will always match, क्योंकि मैंने क्या बोला था एंड में हमेशा याद रखिएगा पार्टनर लोग ही पार्टनर लोग को कंपनसेट कर देगा, फर्म का कोई रोल ही नहीं आएगा। समझ में आ रहा है? फर्म का सारा पैसा किसको जाता है? पार्टनर को। तो मिस्टेक भी हुआ तो पार्टनर लोग आपस में ही सेटल करेगा। अंडरस्टूड है भाई? अब इसके नीचे आप एक ऐसा लाइन टानेंगे, अब आप मेरे को बताएंगे मिस्टर ए के लिए डेबिट ज्यादा है कि क्रेडिट ज्यादा है? क्रेडिट ज्यादा है। कितना ज्यादा है? इन दोनों का बीच में डिफरेंस कितना है? टेन थाउजेंड। ज्यादा क्या है, डेबिट वाला साइड की क्रेडिट? तो ब्रैकेट में लिखेंगे क्रेडिट। इन दोनों का केस में डेबिट ज्यादा है कि क्रेडिट ज्यादा है? डेबिट ज्यादा है। कितना? पूरा का पूरा टेन थाउजेंड डेबिट ज्यादा है। इन दोनों का केस में कुछ आ रहा है? जीरो, हमेशा जीरो आएगा। तो सर मिल गया हम लोग को हम लोग का जर्नल एंट्री। ए का कैपिटल को क्या करेंगे? क्रेडिट, कितना? टेन थाउजेंड। और बी का कैपिटल को क्या करेंगे? डेबिट, टेन थाउजेंड। वही देखिए हम लोग यहां पर किए हैं, B's capital account debit to A's capital account, सही है। बिना मेरा फॉर्मेट देखे स्टार्ट करिए, दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ, फिर वापस करेक्ट बनाएंगे हम लोग। हाँ बोलो पीयूष, कोई दिक्कत? कोई बात नहीं, वापस एक बार रिपीट कर रहे हैं भाई, ठीक है। जिन लोगों को समझ में आ गया आप लोग बनाना शुरू कर दीजिए, जिन लोगों को नहीं क्लियर हुआ फिर से समझिए। मिस्टर ए को कितना मिलना चाहिए था? ट्वेंटी, उसको दे दिया गया ट्वेंटी, सही है। उसके बाद फर्म पर नेट इंपैक्ट कितना का पड़ रहा है? ट्वेंटी का मिस्टेक हुआ है, तो वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज हम लोग फर्म का क्रेडिट साइड में डाल दिए। एंड पार्टनर लोग को, मतलब ऐसा सोचिए कि जितना पैसा मेरे को किसी एक पार्टनर को देना था वो हमने गलती से सारे पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था। वही तो हुआ है, मेरे को ए को सैलरी देना था कितना? ट्वेंटी, मैंने वो ट्वेंटी का क्या किया, सारे पार्टनर्स को उनके पीएसआर में दे दिया। तो कम से कम उतना ट्वेंटी तो सबसे वापस मांग लो और फिर उसको रीडिस्ट्रीब्यूट कर दो। तो हम क्या कर रहे हैं, ए को उसका सैलरी दे रहे हैं और सर वो जो up to the level of mistake यानी कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज हम लोग सारा पार्टनर लोग से वापस मांग ले रहे हैं, इंक्लूडिंग ए, क्योंकि ए ने भी उस प्रॉफिट में कुछ शेयर ले लिया था। तो ये ट्वेंटी थाउजेंड पूरा किसको जाना था? ए को, लेकिन इसमें से टेन तो ए को मिल गया था, टेन बी को चला गया, तो वो हमने वापस मांग लिया। अब वो टेन देखिए यहां पर बी कंपेंसेट कर दे रहा है ए। ये पूरा मैकेनिज्म ऑटोमेटिकली चलता है, आपको इतना दिमाग भी नहीं लगाना पड़ेगा एग्जाम में। अभी जो हम लोग सोच रहे हैं ना कौन किसको देगा, ये सब आपको सोचना ही नहीं पड़ेगा। Once you get the fact that you have to post the mistakes and this particular format gives you the answer automatically. Time लगेगा Past Adjustment में, कोई दिक्कत नहीं है। और एक क्लास हमें मंजूर है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है।